क्या सोचा था बात नहीं करेंगे इसके बारे में, डाउट क्लियर नहीं करेंगे आपका? जरूर करेंगे। सो गाइस, आज बात करने वाले हैं हम natural bodybuilding के बारे में, और आज मैं आपको बताऊंगा कि जो ये बातें चल रही हैं, राइट, कि natural bodybuilding करके या फिर नेचुरली आप एक ripped physique, so called ripped physique, एक six pack abs, lean muscular body नहीं बना सकते अगर आप एक ओवरवेट इंसान हो या जो भी हो आप नहीं बना सकते। तो गाइज आज मैं आपको ये सारी चीज़ें बहुत ही ब्यूटीफुल तरीके से विद लॉजिक एंड साइंस आज मैं आपको बताऊंगा। और मैं ये वीडियो जो बना रहा हूं, this is not for any individual और एनी ग्रुप ऑफ पीपल जो ऐसा सोचते हैं, this is for the young generation of India. क्यों कर रहा हूं मैं ऐसा? क्योंकि ये जो हमारी नई जनरेशन है, जो आज से दो साल तीन साल पहले यूट्यूब नहीं देखते थे, सोशल मीडिया में नहीं थे, बारह तेरह साल के थे, ग्यारह बारह साल के थे, आज वो चौदह पंद्रह सोलह सत्रह साल के हैं। और आज नई नई जब वो इस तरीके की इंफॉर्मेशन इंटरनेट पे देख रहे हैं, इस तरह की बातें सुन रहे हैं कि भाई बिना स्टीरॉयड लिए तो सिक्स पैक एब्स बनते ही नहीं है, और वो ये मान लेते हैं कि भाई ऐसा हो ही नहीं सकता, तो ये बहुत ही डेंजरस है। ये एक माइंडसेट को ख़राब करने वाली चीज़ है और जो मैं बिल्कुल होने नहीं दूंगा। तो आज हम बात करेंगे, अगेन फिर से बात करेंगे जो बहुत बार कर चुका हूं मैं, एक नए वीडियो में फिर से बात करेंगे natural bodybuilding Possible है कि नहीं, और नेचुरली क्या आप लीन सिक्स पैक एब्स बना सकते हैं नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को बिना देरी किए। सो गाइस, पहली चीज आती है यहां पे, पहला पॉइंट कि natural bodybuilding कुछ नहीं होती। बहुत बार सुना होगा ना आपने लोगों से कि भाई natural bodybuilding ये क्या होता है, कुछ नहीं होता ऐसा nat-, natural bodybuilding, अ, टाइप का टर्म। तो मैं आपको एक चीज़ बताता हूं दोस्तों, जब मैं मास्टर्स कर रहा था, जिन लोगों ने मास्टर्स और पीएचडी कभी करी होगी अपने जीवन में, तो उनको पता होता है कि मास्टर्स करते वक्त आपको अपना थीसिस सबमिट करना पड़ता है। And I have done my masters from one of the top universities in the world, top sixty universities में मेरी यूनिवर्सिटी आती है। वहां से मैंने जब थीसिस सबमिट किया on impact of natural bodybuilding, तो ये अपने आप में ही एक बड़ी बात है। तो आज मैं उसका, उसका ही रेफरेंस देके आपको कुछ चीज़ें बताऊंगा कि उस पर्टिकुलर थीसिस में मैंने बहुत सारे natural bodybuilding के एस्पेक्ट्स के बारे में इंफॉर्मेशन डाली थी। तो सबसे बड़ी इंफॉर्मेशन ये थी कि भैया एक बॉडी बिल्डर क्या होता है, कौन होता है एक बॉडी बिल्डर। क्या बॉडी बिल्डर सिर्फ वही है जो कंपेटिटिव बॉडी बिल्डिंग कर रहा है, जो बॉडी बिल्डिंग स्पोर्ट्स खेल रहा है, पोजिंग कर रहा है, ऑयल लगा के अंडरवेयर पहन के स्टेज में खड़ा हुआ है और जजेस से पॉइंट्स ले रहा है, क्या वही बॉडी बिल्डर होता है? बिल्कुल भी नहीं। Everybody who is building their body, someone who is building their body from scratch, यानी कि बॉटम टू अप जो अपनी बॉडी को बिल्ड कर रहा है, उसके लिए ट्रेनिंग कर रहा है, चाहे वो कैसी भी ट्रेनिंग हो, चाहे वो एक साइकिलिस्ट हो जो वेट लगाकर अपने पैरों में साइकिलिंग स्पीड बढ़ा रहा है, पावर बढ़ा रहा है, या फिर एक फुटबॉलर हो जो अपनी क्विकनेस, अपनी स्पीड को इंक्रीज कर रहा है, परफॉर्मेंस को इंक्रीज कर रहा है, we all are body builders. चाहे आप एक जिम में जाके सिर्फ डंबल हिलाते हैं तो आप भी एक बॉडी बिल्डर हो। तो body builder is everyone who is building the body.
ओके, सो अब बात करते हैं natural bodybuilding की। What is natural body builder? Natural body builder is a person who is building their body without the use of drugs and steroids. ये सिंपल डेफिनेशन है। अब नेचुरल की कई सारी परिभाषाएं लोगों के लिए अपने अपने दिमाग में, उसको भूल जाते हैं हम। सिर्फ ये समझो कि जो ड्रग नहीं लेता, जो स्टीरॉइड नहीं लेता और फिर भी अपनी बॉडी बिल्ड करने की कोशिश कर रहा है, वो इंसान एक नेचुरल बॉडी बिल्डर है। जैसे कि मैं एक नेचुरल बॉडी बिल्डर हूं, आप एक नेचुरल बॉडी बिल्डर हो जो जिम जाते हो, ड्रग्स नहीं लेते, स्टीरॉइड्स नहीं लेते, सिर्फ एक खाना खाते हो अपने घर पे और उसके साथ साथ आप थोड़े बहुत सप्लीमेंटेशन लेते हो, वे प्रोटीन, क्रिएटिन, जो भी आपके मन करता है इस तरीके के सिंपल सप्लीमेंट्स लेते हो। No SARMs, no peptides. Okay, तो सार्म्स और पेप्टाइड्स आपके ये सप्लीमेंटेशन में कंसिडर नहीं करते, दे आर स्टीरॉइड्स। बहुत बार बताया मैंने। अब जब मैंने आपको नेचुरल बॉडी बिल्डर की परिभाषा मैंने समझा दी, तो समझो कि भाई natural bodybuilding कोई भी कर सकता है, कोई भी इंसान, चाहे वो मोटा हो, पतला हो, छोटा हो, लंबा हो, कोई भी इंसान, skinny, fat, skinny person, anybody can become a natural body builder because that person is trying to build body, right? Build body naturally. हो गई बात समझ में? आ गई बात समझ में? अब जो दूसरा पॉइंट आता है, दूसरा बड़ा सवाल आता है, लोग ये कहते हैं कि कैन एन ओवरवेट पर्सन, एक ओबीस पर्सन, एक ओवरवेट इंसान सिक्स पैक एब्स, अपने डिफाइंड सिक्स पैक एब्स, अपनी लीन मस्कुलर बॉडी बना सकता है या नहीं नेचुरली? ये सवाल लोग खड़ा करते हैं। अब देखिए, एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताता हूं, ऐसा करने के लिए आपकी लाइफ में तीन चीजें होनी चाहिए। एक तो है आपका गोल, यानी कि जिसे कहेंगे हम लक्ष्य। दूसरी चीज है आपकी उद्देश्य, यानी कि मोटिव, और तीसरी चीज है आपकी योग्यता, यानी कि कैपेबिलिटीज। ठीक है, अब ये तीन चीजें हमें चाहिए। अब मैं आपको धीरे-धीरे एक्सप्लेन करता हूं ऐसा क्यों कह रहा हूं। सबसे पहले तो बात करते हैं आपके गोल और उद्देश्य, यानी कि गोल यानी कि लक्ष्य और मोटिव की। अब लक्ष्य जब आपका है, गोल जब आपका है और उद्देश्य जब आपका है कि आप एक ओवरवेट इंसान से एक नॉर्मल इंसान बनना चाहते हैं, यानी कि थोड़ा सा लीन फ्लैट टमी आपका बन जाए, और आपका उद्देश्य उससे यह है कि भाई आप अच्छा दिखना चाहते हो, नॉर्मल दिखना चाहते हो, आप ओवरवेट नहीं दिखना चाहते, और नॉर्मल लोगों के कपड़े मीडियम साइज, लार्ज साइज पहनना चाहते हो, डबल एक्सेल, ट्रिपल एक्सेल नहीं पहनना चाहते। दिस इज द उद्देश्य। ठीक है, अब ऐसा करना बिल्कुल पॉसिबल है, आराम से आप अपना बॉडी का वजन कम करके, बॉडी फैट ड्रॉप करके वहां पहुंच सकते हैं। अब इसके बाद आते हैं वो लोग जिनका गोल, जिनका लक्ष्य है रिप्ड फिजिक बनाना, सो कॉल्ड रिप्ड फिजिक, यानी कि बॉडी फैट परसेंटेज कम आपका एटलीस्ट सिंगल डिजिट में हो, जहां, जहां पे आपके सिक्स पैक एब्स, आपकी मस्कुलरिटी, वैस्कुलरिटी दिखाई दे। ठीक है, और आपका उद्देश्य कुछ भी हो सकता है, मॉडलिंग हो सकता है, photoshoot, video shoot, films, acting, you know, बहुत सारे ऐसे, uh, या फिर, शोज, बॉडी बिल्डिंग शोज, ये आपके गोल हो सकते हैं, यानी कि आपका उद्देश्य हो सकता है, इसलिए आप ये सब कर रहे हो, इस गोल के पीछे भाग रहे हो। अब मैं आपको यहां पे देता हूं एग्जाम्पल दो लोगों का। पहला है सारा अली खान का।
अब सारा अली खान का एग्जाम्पल देने की जरूरत इसलिए पड़ गई क्योंकि एक फीमेल ओवरवेट इंसान का जो पब्लिकली जो एग्जाम्पल है वो इजीली एक्सेसिबल होता है यहाँ से। वैसे तो बहुत सारे होंगे क्लाइंट टू क्लाइंट बेसिस में, लेकिन इनको आप भी जानते हैं तो आप ज़्यादा रिलेट कर पाओगे। She was an overweight female with PCOD problem, यानी कि उनको पॉलीसिस्टिक ओवरी डिजीज की प्रॉब्लम थी, सिंड्रोम था, ये डायग्नोज हुआ था, जिसकी वजह से उनका वेट बहुत हद तक बढ़ गया, 96 केजीज, राइट। और उसके बाद उन्होंने ट्रांसफॉर्मेशन किया, now she is quite lean with abs, बहुत ही लीन एंड मस्कुलर फिजिक है, बहुत ही अच्छा फिजिक है। दूसरा एग्जांपल मैं आपको देता हूं zeeshan lakha का, मेरे क्लाइंट। अब उनका ट्रांसफॉर्मेशन भी हमने अराउंड लगभग 80-82 केजी के आसपास से शुरू किया था। Then we went from 75, उसके बाद धीरे धीरे 62 केजी तक हम उनका वेट लेके आए with a complete transformation of six pack abs. Under body fat percentage अगर मैं कहूं तो 7 या 8 के आसपास body fat percentage, ripped physique with muscularity हम लेके आए। अब ये दो एग्जांपल्स ऐसे हैं जिसमें आपको गोल यानी कि लक्ष्य और उद्देश्य नजर आता है। लक्ष्य क्या है? लक्ष्य ये है कि भाई सिक्स पैक एब्स बनाना दोनों के लिए ही, यानी कि एक लीन फ्लैट टमी बनाना, एक मॉडल फिजिक बनाना। दूसरी चीज उद्देश्य क्या है? उनका उद्देश्य मोटिव यह है कि सारा अली खान की बात करें तो films, modelling, you know, show business, उसके साथ साथ उनकी खुद की हेल्थ प्रॉब्लम्स को ठीक करना, हेल्दी लाइफस्टाइल, उसके साथ साथ कॉन्फिडेंस, राइट। ये दो इतनी बड़ी चीजें आपकी जो मोटिव कहलाती है, आपका उद्देश्य कहलाता है, ये बहुत बड़ा होता है। ज़ीशान के केस में भी सेम था, उनका उद्देश्य ये था, उनका मोटिव ये था कि भाई वो अपनी बॉडी का जो वजन है उसको कम करें, सिक्स पैक एब्स अपने बनाएं और साथ ही साथ एक हेल्दी लाइफस्टाइल की जगह जाएं और कॉन्फिडेंट बने ज़्यादा। क्योंकि जब आप एक ओवरवेट इंसान होते हैं तो आपका कॉन्फिडेंस कहीं ना कहीं लूज हो जाता है। आप अपनी फिजिक को जब ट्रांसफॉर्म करते हैं तो कहीं ना कहीं आपका माइंडसेट भी ट्रांसफॉर्म होता है, you become more confident, you become more healthy. अब मैं आपको बताता हूं एक तीसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर जो है आपका कैपेबिलिटीज, यानी कि योग्यता। गोल आपके पास है, उद्देश्य आपके पास है, लेकिन योग्यता नहीं है, कैपेबिलिटी नहीं है, तो भी आप इस चीज को अचीव नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्यों कह रहा हूं मैं ऐसा? बिकॉज अगर आप डाइट हार्ड करने के लिए तैयार नहीं है, ट्रेन हार्ड करने के लिए तैयार नहीं है, आप में डिसिप्लिन नहीं है, आप में कंसिस्टेंसी नहीं है, आप में डेडिकेशन नहीं है, आप विश्वास नहीं करते अपने आप पे, कॉन्फिडेंस नहीं है आप पे, खुद पे, तो आप कभी भी ये चीज़ अचीव नहीं कर पाएंगे। बहुत सारे लोग मैं देखता हूँ, मैंने भी बहुत सारे ऐसे क्लाइंट्स को ट्रेन किया है अपनी पुरानी लाइफ में, जब दो हफ्ते तीन हफ्ते भी नहीं होते हैं लोग बेचैन हो जाते हैं, सर डाइट नहीं हो रहा, सर मुझसे ये खाया नहीं जा रहा, आज मेरी गर्लफ्रेंड की बर्थडे है, कल मेरा you know मुंडन है बच्चे का, भाई की शादी है, तो लोग ऐसे एक्सक्यूजेस देने लगते हैं। और जैसे जैसे डाइट हार्ड होने लगती है, they tend to lie and cheat. बहुत झूठ बोलते हैं, बहुत चीट करते हैं, बिना बताए आपको पता भी नहीं चलेगा कि वो चीट कर रहे हैं। इसीलिए योग्यता, कैपेबिलिटी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो कई सारे लोग लैक करते हैं।
आप इस दुनिया में कोई भी धुरंधर गुरु को चुन लीजिए, लेकिन अगर आप में योग्यता नहीं है, काबिलियत नहीं है उस गुरु से शिक्षा प्राप्त करने की, तो आप कभी भी शिक्षा प्राप्त नहीं कर पाएंगे, आप अपने आप को कभी भी नहीं बदल पाएंगे। गुरु द्रोणाचार्य ने तो धनुर्विद्या कौरवों को भी सिखाई थी, तो क्या बन गए सबके सब अर्जुन? अर्जुन सिर्फ एक बना था, और वो इसीलिए क्योंकि योग्यता वहां पे थी। एकलव्य को भी अपना अंगूठा कटाना पड़ा था शिक्षा प्राप्त करने के लिए। तो इसीलिए बहुत जरूरी है गुरु के योग्य बनना भी, अगर आप गुरु से शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं तो। और ये योग्यता धन से नहीं आती, योग्यता आती है सच्चे मन, सच्ची लगन और निष्ठा और गुरु पे अटूट विश्वास से। जब तक आप अपने गुरु पे विश्वास नहीं करेंगे, अहंकार नहीं त्यागेंगे अपना, जो अहम कहते हैं ना, अरे हमसे बड़ा कौन है, हमको कौन सिखाएगा, जब तक आप ये नहीं त्यागेंगे तब तक आप गुरु के योग्य नहीं हैं, राइट। तो योग्यता बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत हो गई बात ये सब, let's come back to the science. Now अगर बात करें sara ali khan के ट्रांसफॉर्मेशन की, तो I am pretty sure उन्हें सीनियर कॉलेज में अपने ट्रांसफॉर्मेशन फिटनेस ट्रेनिंग स्टार्ट करी, जो हो सकता है कि 2013-14 हो सकती है डेट, बट 3-4 साल ट्रांसफॉर्मेशन में उनको लगा, उनका ओवरवेट जो जितना भी बॉडी फैट था उन्होंने ड्रॉप किया विद फिटनेस एंड ट्रेनिंग, और जिसमें वक्त लगा। This is absolutely possible naturally, कोई भी ऐसी चीजें लेने की जरूरत नहीं है इतना सा ट्रांसफॉर्मेशन करने की, ये बहुत ही बेसिक ट्रांसफॉर्मेशन है। बात करें अगर जीशान की, तो Zeeshan was used to train from 2014, even before जब मुझे जानते थे, मेरा चैनल भी नहीं था, तब से वो ट्रेन कर रहे हैं। हालांकि उतना ग्रेट फिजिक अगर मैं कहूं तो नहीं था, लेकिन स्टिल ही वाज ट्रेनिंग। लेकिन जब उनकी शुरुआत मेरे साथ हुई तो वो ईयर था 2018, यानी उनके पास ऑलरेडी एग्जिस्टिंग मसल मास था, ट्रेनिंग का एक्सपीरियंस था। लेकिन 2018 में जब हमने स्टार्ट किया तो करीबन 6 से 8 महीने के बीच में हमने उनको कंप्लीटली ट्रांसफॉर्म किया। और ये जो ट्रांसफॉर्मेशन की जब बात की जाती है, 6 मंथ्स ट्रांसफॉर्मेशन, उसका मतलब होता है मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, के कटिंग ट्रांसफॉर्मेशन, यानी कि बॉडी का फैट श्रेड करना, वो 6 महीने में बिल्कुल पॉसिबल है, आराम से पॉसिबल है। चाहे वो ओवरवेट इंसान जीशान 82 केजीज के थे, हम उनको 62 के करीब लेके आए। अब इसमें लगभग मेरे साथ जब उन्होंने ट्रेनिंग स्टार्ट करी वो करीबन 76.5 केजी में आए थे। उससे पहले उन्होंने 2-3 महीने खुद से भी थोड़ी बहुत ट्रेनिंग करी, जिसमें उन्होंने 4-5 केजी का वेट अपना ड्रॉप किया, जो ईजिली पॉसिबल था। जब मेरे साथ शुरुआत हुई, विद इन 6 मंथ्स हम 76.5 केजी से लेके आए 62 केजी में। और कोशिश हमारी ये थी कि उनका मस्कुलर मास जितना भी उन्होंने अचीव किया था इतने सालों में, उसको मेंटेन रखा जा सके, और साथ ही साथ बॉडी फैट परसेंटेज को एक सिंगल डिजिट यानी कि 7 टू 8% पे लाया जा सके और बहुत ही खूबसूरत फिजिक बनाई जा सके फॉर फोटोशूट पर्पसेस। तो ये पूरा ट्रांसफॉर्मेशन बहुत ही इजीली पॉसिबल है। जीशान की हाइट करीबन 5.3 के आसपास है, 5 फीट 3 इंचेस, और उनका वेट लगभग 80-82 के आसपास था, जो उनका ओरिजिनल जब वो बहुत ज़्यादा ओवरवेट थे। उसके बाद इस वक्त पे पहुंचने पे जब हम 62 केजी के थे, लगभग टोटल टाइम उन्हें छह से नौ महीने का लगा है। तो ये बहुत ही इजीली पॉसिबल है। काफ़ी सारे लोग ये सोच रहे होंगे कि भाई ये ट्रांसफॉर्मेशन करने में थोड़ी बहुत एक्सरसाइजेज चार पांच करवाई होंगी और उसके साथ थोड़ा बहुत न्यूट्रिशन सप्लीमेंटेशन हो गया काम। ऐसा नहीं होता है guys, this is a bloody science. ये पूरी प्रोसेस बाय प्रोसेस होती है। अगर आप मेरा ट्रेनिंग का प्रोटोकॉल देख लेंगे तो आपका सर चकरा जाएगा, because it is very professionally done international level के हिसाब से। बहुत सारी चीज़ें उसमें मेजर की जाती हैं ड्यूरिंग ट्रेनिंग और इतना डिटेल्ड तरीके से की जाती हैं चीज़ें कि बहुत ही स्पेसिफिक होके। ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि भाई फ़ोन पे बता दिया हाँ भाई ये कर लेना और ये खा लेना वो पी लेना, ऐसा नहीं। This is a professional way of training और तभी रिजल्ट मिलते हैं स्पेसिफिक। मैं आपको बता बता के थक गया हूं क्योंकि कभी आप में से ज़्यादातर लोगों ने बहुत ही प्रोफेशनल कोचेस के अंडर ट्रेन नहीं किया होगा। जब आप करेंगे तो आपको पता चलेगा। और ऐसा करने के लिए डेफिनेटली योग्यता, गोल और उद्देश्य, ये तीनों ही चीज़ें होनी चाहिए। अब ज़ीशान का ट्रांसफॉर्मेशन हमने छः महीने में किया, यानी कि कटिंग का ट्रांसफॉर्मेशन, फैट लॉस का ट्रांसफॉर्मेशन, तो शुरू के जो तीन महीने थे उसमें हम लगभग 76.5 केजी से 70.2 केजी तक आए। उसके बाद हमने जो नेक्स्ट थ्री मंथ का फेज था, थोड़ा सा ब्रेक लेने के बाद हम वहां पे लगभग 68.9 केजी से हम 62 केजी के आसपास आए। तो इसमें वक्त लगा, इसमें बहुत ही स्लोली हमने धीरे धीरे उनका फैट ड्रॉप किया while maintaining the muscle mass. अगर कोई अभी भी इस पे यकीन नहीं करता तो आ, मैं कुछ नहीं कर सकता उसमें। ये बहुत ही स्टूपिड है ऐसा सोचना कि ये अननेचुरल ट्रांसफॉर्मेशन है, ये you know drugs लिए हैं, स्टेरॉइड्स लिए हैं। How stupid those people are. मतलब मुझे आ, क्या कहते हैं उसे, आई पिटी फॉर देम। बहुत ही अजीब सा लगता है कि ये बच्चे बेचारे कभी पढ़ते लिखते नहीं है, कभी पढ़ा नहीं, कभी रिसर्च नहीं करी। अगर आपने ठीक से मेरे बारे में भी रिसर्च कर ली होती ना, मेरे मिशन के बारे में भी रिसर्च कर ली होती, तो आपको कभी भी कंफ्यूजन नहीं होता। I am working from past four five years on a mission called drug free India. पूरी इंडिया में कोशिश की मैंने, यूनिवर्सिटी में जा जा के फ्री इवेंट्स, फ्री सेमिनार्स करके। मुझे क्या पड़ी है यार ये सब करने की, मुझे कौन सा कुछ अर्न हो रहा है किसी यूनिवर्सिटी में जाके किसी इवेंट करवा के, अपने जेब से पैसे डाल के ऑर्गेनाइज करा के, what what am I getting? Nothing. फिर भी मैं ये सब कर रहा हूँ because I care for people. जो यंग बच्चे जो अभी अभी फिटनेस में आ रहे हैं, अभी अभी ट्रेनिंग में आ रहे हैं, उनके दिमाग में जब ये बात भर दी जाती है कि भाई सिक्स पैक एब्स तो आप बिना स्टीरॉयड लिए नहीं बना सकते, तो कितना खतरनाक है ये। वो अपनी ज़िंदगियां खराब कर रहे हैं सिर्फ इस चक्कर में कि वो खूबसूरत दिख पाएँ, सिक्स पैक एब्स बना पाएँ, you know ऐसे बॉडी बिल्डिंग का पोज INSTAGRAM पे डाल सकें और पॉपुलर हो पाएँ। इसके लिए वो ड्रग्स ले रहे हैं, स्टीरॉइड्स पे गिर रहे हैं और उन्हें पता नहीं है कि ये एक नेवर एंडिंग साइकिल है। एक बार आपने ये लिया तो उसके बाद फिर आपको लेते रहना पड़ेगा और इसमें कितनी सारी जिंदगियां सेक्रीफाइस हो रही हैं, कितने लोगों के इंटरनल ऑर्गन्स खराब हो गए हैं, बेड में पड़े हैं लोग, करियर्स खत्म हो गए हैं, फैमिलीज खत्म हो गई हैं। कब आएगा समझ में आप लोगों को?
मतलब मैं ये कोई रेंट नहीं कर रहा हूं, but I am fed up with this thing. Drug free India mission के चलते और भी बहुत सारी चीजें करी हैं, you know, आपके लिए इतने सारे फ्री प्रोग्राम्स बनाए हैं। अपना लाइफ में, आपकी जिंदगी में इंडिया में पहली बार अगर किसी ने अपना खुद का प्रोटोकॉल बनाया है, खुद का ट्रेनिंग प्रोटोकॉल, तो वो हमने बनाया है। H S T ten protocol, it's free of cost, internet पे पड़ा हुआ है मेरा खुद का प्रोटोकॉल, जो ट्रेनिंग प्रोटोकॉल है। आपको हो सकता है कि इंटरनेशनल मार्केट में कोचेस ने बना के दिया हो, देखा भी होगा आपने, लेकिन इंडियन पहली बार ये कोई प्रोटोकॉल ईजाद किया है किसी ने, जो मैंने ईजाद किया है, मेरे खुद का ट्रेनिंग प्रोटोकॉल। तो ये सब चीज़ें मैं ड्रग फ्री इंडिया मिशन के लिए कर रहा हूँ, और फिर कोई उठ के मुझको बच्चे लोग बोलते हैं ये सब कि you know अपने क्लाइंट का ही ट्रांसफॉर्मेशन आप ड्रग लेके करते हो, तो यार ये तो मतलब एक्सेप्टेबल ही नहीं है। मतलब ये तो वही बात हो गई ना कि इंसान उसी को उठा सकता है जो सो रहा हो, राइट? जो सोने की एक्टिंग कर रहा है उसको नहीं उठा सकते हम। सो वही मेरे साथ भी है, राइट? मैं उन लोगों को समझा सकता हूं जो समझने के लायक हैं, योग्यता है जिनमें समझने की, जो समझने की चाह रखते हैं, लेकिन जो मान के ही बैठे हैं ऐसा कि यार हो ही नहीं सकता, हम तो सोने की एक्टिंग करेंगे, तो फिर ये पॉसिबल ही नहीं है उनके लिए, right? So guys, clear your mindset. आप अपने दिमाग में ये जो चीज़ें लगी हुई हैं इसको निकालिए और पढ़ना लिखना चालू करिए। पढ़ाई वढ़ाई करो, कुछ करो अपनी ज़िंदगी में, रिसर्च करो, लर्न करो। फिटनेस, ट्रेनिंग, न्यूट्रिशन भी एक तरह की पढ़ाई है। डिग्रीज करते हैं लोग, मास्टर्स करते हैं यार। आप मतलब मजाक कर रहे हो क्या? जिम के अंदर जाके आपको नॉलेज आ जाएगी? चार यूट्यूब के वीडियोस देखने से लोग ऐसे बाइसेप फुला के कुछ भी बोल देंगे तो क्या अब वो साइंस हो जाती है real? You have to learn this thing, this is a bloody skill. लोग इसके लिए चार चार साल की डिग्रीज कर रहे हैं, सर्टिफिकेशंस कर रहे हैं, अलग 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 इंस्टीट्यूशन से क्यों कर रहे हैं? बिकॉज ये पढ़ाई है, this is science, right? जब तक आप पढ़ोगे नहीं ना, नहीं आएगा समझ में। और मैं कितना ही गाने गा लूं ड्रग फ्री इंडिया के, आपकी समझ में वो धुन नहीं आएगी, नहीं समझोगे आप उस धुन को। सो पढ़ो, किताबों से पढ़ो, रिसर्च पेपर से पढ़ो, यूट्यूब से मत पढ़ो। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं कंफ्यूज करने वाली जो आपको, प्लीज अंडरस्टैंड। जिंदगी गुजर गई मेरी नेचुरली ट्रेन करते हुए, पंद्रह साल हो गए हैं नेचुरली ट्रेन कर रहा हूं और I know कि मेरा फिजिक कहाँ है, कितना वक्त लगा मुझे यहाँ पहुंचने में। एंड <laughs> उसके बाद भी लोग ये कहते हैं कि you know Jeet Selal is also on steroids. I mean how stupid they are. मतलब I pity for them seriously. मतलब मूढ़ बुद्धि, मतलब I don't know मतलब कि क्या शब्द इस्तेमाल किए जाएं, बट uh, मैं सिर्फ यही कह सकता हूं कि they don't read, पढ़ते नहीं। You have to learn this thing guys, learn this thing. अगर जो जिंदगी में आपको ये आपने पढ़ लिया ना, एक बार ये स्किल सीख लिया ना, तो ये सिर्फ एक तरीके का एक्सपेरिमेंट है जो आप अपनी बॉडी में कर रहे हो। किस चीज़ का एक्सपेरिमेंट? Training and nutrition. थोड़ा सा ये ट्रेनिंग मिलाई, थोड़ी सी न्यूट्रिशन मिलाई और एक कॉम्बिनेशन आपको मिल जाता है ना जब, एक कॉम्बिनेशन, एक स्वीट स्पॉट जो अपनी जिंदगी में जब आप उसको इस्तेमाल करते हो तो आपको बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट मिलते हैं। और फिर किस तरीके से आप पॉलिश करते हो चीज़ों को, राइट, शाइन लेके आते हो, वैसे वैसे आप इस एक्सपेरिमेंट को पॉलिश करते हो और साल भर साल जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हो आपके जो रिजल्ट्स हैं वो भी पॉलिश होते हुए जाते हैं। So this is what natural body building is. ये स्किल जब आप सीख लो, लर्न कर लो, पढ़ लो इसके बारे में, तो फिर एक्सपेरिमेंट आप कर सकते हो और बहुत ही ग्रेट रिजल्ट्स आपको मिल सकते हैं। अब एक चीज यहां पे क्लैरिटी जरूर रखिए कि जब आप नेचुरली बॉडी बिल्ड कर रहे हैं बिना स्टीरॉइड और ड्रग्स के, तो वहां पे फिर आप कॉम्पिटिशन्स, जो हाई लेवल के कॉम्पिटिशन्स होते हैं, मिस्टर ओलंपिया या बहुत ही मस्कुलर फिजिक, रिप्ड फिजिक, उसके ख्वाब मत देखिए आप। It is not possible naturally. वो गेम ही स्टीरॉइड्स और ड्रग्स का है। अगर आपको नेचुरली कंपीट करना है तो आपको नेचुरल प्लेटफॉर्म्स जो बहुत सारे हैं, बहुत ही you know, uh, you know छोटे लेवल पे वो नेचुरल प्लेटफॉर्म्स होते हैं, ज़्यादा पॉपुलर नहीं है, उनमें आप कंपीट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका गोल ही कॉम्पिटिटिव बॉडी बिल्डिंग करना है तो फिर यार अपने सर में एक बड़ा सा पत्थर रखना और सोच लेना कि आपको ड्रग्स लेना ही पड़ेगा, स्टीरॉइड्स लेना ही पड़ेगा। Is it giving you that results? आपको वो क्या रिटर्न्स मिल रहे हैं उसमें, इतना अपनी बॉडी को कॉम्प्रोमाइज करके, सेक्रीफाइस करके अपनी बॉडी का, राइट? तो ये चीज भी सोच लेना। और अगर आपको नेचुरली मसल बढ़ाना है, फिजिक तैयार करना है, अपना सिक्स पैक एब्स बनाने हैं, तो आप एक चीज टर्म होती है जिसे कहते हैं हम fat free mass index, F F M I. अगर एफ एफ एम आई आपका अचीव करना चाहते हो आप 26, 27, तो वो इजीली अचीवेबल है नेचुरली। लेकिन जब आप उससे ऊपर अचीव करना चाहते हो, एक इनह्यूमन फिजिक, 250-300 पाउंड के बॉडी बिल्डर बनना चाहते हो with 4-5 body fat percentage, तो वो इम्पॉसिबल है बिना ड्रग्स के, वो करना ही इम्पॉसिबल है। सो लेट्स अंडरस्टैंड, अगर मैं आपको बताऊं कि मेरा जो फिजिक है, it's a very average physique. You know, when I cut down, I go up to let's say 5, 6%, 7% के आसपास तक मैं जाता हूं जब कट डाउन करता हूं, and I weigh around 75, 76 kgs जब मैं पूरा लीन होता हूं। राइट now अगर मैं अभी की बात करूं तो I am around 80, 82 kgs। तो लीन डाउन करने के बाद अगर आप ये मसल मास कैरी करते हो with that body fat percentage, तो वो कहीं ना कहीं आपका एफ एफ एम आई आपका 27 से अंडर ही होता है, जो NATURALLY Possible है, आप इजीली अचीव कर सकते हो। और इस दुनिया में कितने सारे ऐसे लोग होंगे जो बॉडी बिल्डर बनना चाहते हैं। ज़्यादातर लोग तो यही चाहते हैं ना कि एक अच्छी खूबसूरत सिक्स पैक एब्स जैसी फिजिक आपके पास हो, थोड़ा बहुत मस्कुलरिटी हो, आप फंक्शनिंग हो, आप you know T shirt उतारे तो आप अच्छे दिखें, टी शर्ट पहने तो अच्छे दिखें, तो यही तो रिक्वायरमेंट है ज़्यादातर लोगों की। तो क्यों उसके लिए ड्रग्स लेना है आपने? मतलब ये समझिए इस चीज़ को, जब ये पॉसिबल है naturally, right? So do not think about this now. अब एक प्रजाति ऐसी भी आती है जो ये कहती है कि भाई जब आप एक ओवरवेट इंसान, एक जिसका बॉडी टाइप एक ओवरवेट है, जो जेनेटिकली ओवरवेट है और वो ट्रांसफॉर्म करता है और ट्रांसफॉर्म करने के बाद उसके सिक्स पैक एब्स आते हैं या लीन हो जाता है वो, तो उसका बॉडी टाइप ही ऐसा है कि ट्रांसफॉर्म करने के बाद वो वापस से वैसा ही हो जाता है।
अब मैं इस पे क्या बोलूं, मतलब आप यहां पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर मिस आउट कर जाते हो कि भाई ट्रांसफॉर्म करने के लिए उसने कुछ सर्टेन डिग्री ट्रेनिंग करी होगी, कुछ अमाउंट में फूड खाया होगा, कुछ प्लानिंग करी होगी वहां पहुंचने के लिए। अब जब वो वहां पहुंच गया, उसके बाद जब आप ट्रेनिंग और न्यूट्रिशन कंसिस्टेंटली नहीं दोगे तो आप उसी पोजीशन में पहुंच जाओगे जहां से आपने शुरू किया था। ये तो नेचर है, ये तो मतलब भगवान ने हमें ऐसा ही बनाया है, राइट? आप साइंस को उल्टा कैसे कर दोगे? आप क्या चाहते हो कि मतलब आप कुछ ना करो ट्रांसफॉर्मेशन करने के बाद, जो कर रहे थे पहले ट्रांसफॉर्मेशन अचीव करने के लिए, सिक्स पैक एब्स अचीव करने के लिए, अब वो सब कुछ ना करो और टाइम वहीं पे फ्रीज हो जाए, आप अब जिंदगी भर वैसे ही दिखो। ऐसा कैसे होगा भैया? मतलब कहां से पढ़ के आए हो आप? आप अगर चाहते हो कि आपकी मेंटेन रहे वो फिजिक, तो you have to maintain the hard work in आपकी ट्रेनिंग, आपकी न्यूट्रिशन, आपके supplementation, everything has to be same, consistency चाहिए उसमें। सिंपल, मतलब ये समझना कितनी बड़ी मुश्किल बात है। Regardless of what body type you are, कोई भी बॉडी टाइप हो आपका, आप ओवरवेट ओबीज कैटेगरी में हो, स्किनी थे, या कोई भी mesomorph, any any body type, so called body types, कोई भी आपका बॉडी टाइप हो, आप अगर अपनी ट्रेनिंग या कोई भी फैक्टर को निकालेंगे अपनी लाइफ से, तो आपकी बॉडी वैसे ही उसी सिचुएशन में, उसी पोजीशन में पहुंच जाएगी, चाहे आप कोई भी हो। So guys please understand this thing कि आप एक अच्छी फिजिक अगर चाहते हैं उसको मेंटेन करना तो कंसिस्टेंसी इज द की. आपको वही same protocol of training, similar, मतलब उसी तरह की इंटेंसिटी, उसी तरह का न्यूट्रिशन का फूड, वही क्वांटिटीज में या उसके आसपास की क्वांटिटीज में मेंटेन करना पड़ेगा, तभी आप उसी शेप को मेंटेन कर पाएंगे। सिंपल सी बात है, राइट? और अब बात करते हैं मेरी ऑनलाइन ट्रेनिंग की या फिर पर्सनल ट्रेनिंग की। तो guys this is not my aim, ये मेरा एम नहीं है किसी को ऑनलाइन ट्रेनिंग दे के you know survive करना या अर्न करना, right? I have a brand, I have a company called Himalayan Stallion with multiple businesses. Fitness के अलावा भी I do a lot of things. So मेरा ये गोल नहीं है ट्रेनिंग करना। I only train people those who have capabilities, और उसके साथ साथ रेफरेंस, उसके साथ साथ कॉमन फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें जब मिलती हैं तब जाके आई सेलेक्ट क्लाइंट्स। और ये बहुत ही डिफरेंट क्राइटेरिया होता है। Let's understand this thing. और मैं ये ब्रैग नहीं कर रहा हूँ, but this is what it is. I don't have time these days, मतलब मेरे पास इतना वक्त नहीं होता है कि मैं इन सारी चीज़ों में, I have a family you know to take care of, I have other things. तो ये आप समझिए, जितनी नॉलेज मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आपको यूट्यूब के माध्यम से दूँ, उसको सीखिए, राइट? फिटनेस यूट्यूब में आपका मकसद एंटरटेनमेंट ढूंढने का नहीं होना चाहिए, आपका मकसद होना चाहिए नॉलेज ढूंढने का, ज्ञान प्राप्त करने का। अपना वक्त बर्बाद मत करिए। Time is not money, time is life. आपकी जिंदगी है आपका वक्त। अगर आपने ये वक्त बर्बाद कर दिया तो आपने अपनी जिंदगी बर्बाद कर दी, ये समझो मेरे दोस्तों। Let's learn from YouTube, let's create something big. आप देखते हो ना लाइफ में लोग कहां कहां पहुंच गए अपनी जिंदगी में।
आगे बढ़ना है आपने, अपनी जिंदगी में कुछ करना है तो इस वक्त का इस्तेमाल करो और सीरियस हो जाओ यार, सीरियस हो जाओ। देखो हर फन का भी एक वक्त होता है, मज़े का भी एक वक्त होता है, लेकिन कभी-कभी सीरियस रहना बहुत ज़िंदगी में बहुत ज़रूरी है और रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेना बहुत ज़रूरी है। मजाक मस्ती ही करते रहोगे, लड़ाई झगड़े में ही फंसे रहोगे तो कुछ नहीं कर पाओगे। Let's be serious about your career, because आप फिटनेस में कहीं ना कहीं अपना करियर भी ढूंढ रहे हो, राइट? इस ज्ञान को प्राप्त करने के बाद आपको आगे भी पहुंचना है। सो गाइज, आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है मेरी that do not fall into the trap of steroids and drugs, and also be smart, don't fall into the trap of bro science and stupid information in the internet. And guys, thank you very much for joining in. I hope कि आप लोगों को कुछ समझ में आया होगा। अगर समझ में आया है तो please share this video with everyone and take care. I love you all. Jeet Selal signing off.